आरबीएल बैंक ने आईआरसीटीसी के साथ में मिलकर अपना एक को ब्रांडेड credit card को लॉन्च कर दिया और इस credit card का नाम है IRCTC RBL bank credit card. इस credit card से अगर आप रेलवे की टिकट बुक करते हैं तो आपको सस्ती टिकट बुक हो जाएगी। साथ में ये जो credit card मिलेगा ये रुपए नेटवर्क के साथ मिलेगा, तो आप यूपीआई पेमेंट भी बड़ी आसानी से कर सकते हैं। आज के video में बात करेंगे इस credit card के benefit, feature, fees and charges के बारे में और इस credit card की एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, अप्लाई कैसे करना है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस video में मिलने वाली है। तो video को आप लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पे नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको फाइनेंस से रिलेटेड जानकारी मिलती रहती है। बात करें इस credit card के welcome benefit के बारे में, तो ये कार्ड इश्यू होने के बाद फर्स्ट थर्टी डेज के अंदर इस credit card से मिनिमम आप ट्रांजैक्शन पाँच सौ रुपये या फिर उससे ज़्यादा का आप सिंगल ट्रांजैक्शन कंप्लीट कर लेते हैं तो इस credit card पे welcome benefit में आपको 500 रिवॉर्ड फंड्स आपको welcome benefit में मिलेगा। और ये जो आपको रिवॉर्ड फंड्स मिलेगा ये 60 डेज के अंदर आपके credit card पे क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो आपको welcome benefit इस credit card से लेना है तो फर्स्ट थर्टी डेज के अंदर कम से कम पाँच सौ रुपये या फिर उससे ज़्यादा का आपको स्पेंड करना होगा। और इस credit card पे मिलने वाले रिवॉर्ड फंड्स की वैल्यू की बात करें तो वन रिवॉर्ड पॉइंट्स की वैल्यू आपको वन रुपीज़ की मिलेगी, तो यानी कि आपको welcome benefit में फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक का रिवॉर्ड फंड्स आपको इस credit card पे मिलेगा। और इस credit card के मेन बेनिफिट की बात करें तो अगर आप रेलवे की टिकट बुक करते हैं और वो भी IRCTC की वेबसाइट या फिर मोबाइल ऐप के थ्रू आप बुक करते हैं तो हर टू हंड्रेड रुपीज़ के ट्रांजेक्शन पे आपको फाइव रिवार्ड पॉइंट्स इस credit card पे मिलने वाला है। यानी कि दो सौ रुपये का आप रेलवे पे खर्चा करते हैं तो उसके बदले में आपको पाँच रिवार्ड पॉइंट्स इस credit card पे मिलेगा। बट ये जो रिवार्ड पॉइंट्स आपको मिलेगा ये अनलिमिटेड नहीं मिलेगा। आप पर मंथ ज़्यादा से ज़्यादा one thousand reward points in category पे आप ले सकते हैं। और इस credit card को यूज करके आप फास्टैग का रिचार्ज करते हैं और हर दो सौ रुपये के खर्चे पर आपको थ्री रिवार्ड पॉइंट्स इस credit card पे मिलने वाला है। बट ये जो फास्टैग का रिचार्ज आपको करना होगा ये या तो आपको आरबीएल डिजिटल चैनल के माध्यम से आपको करना होगा या फिर आपको एनसीएमसी रिलोड के थ्रू करना होगा या फिर आप यूटीएस ऐप के थ्रू आप कर सकते हैं। तभी आपको हर दो सौ रुपये स्पेंड करने पर आपको तीन रिवार्ड पॉइंट्स इस credit card पे मिलेगा। इसके अलावा इस credit card को यूज करके आप फ्लाइट बुकिंग करते हैं, होटल बुकिंग करते हैं या फिर आप क्रूज बुकिंग करते हैं तो हर दो सौ रुपये के ट्रांजेक्शन पे आपको मिलेगा टू रिवार्ड पॉइंट्स। लेकिन इस credit card पे जो भी कैटेगरी पे आपको रिवार्ड पॉइंट्स मिलेगा वो आपको हर महीने वन थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स आप एक कैटेगरी पे अर्न कर सकते हैं। चाहे तो आप रेलवे की टिकट बुक करते हैं उस पर भी आप per month one thousand reward points earn कर सकते हैं। इसके अलावा आप फास्टैग का रिचार्ज करते हैं तो उस पर भी आपको one thousand reward points per month मिल जाएगा। और ये जो आपको होटल, फ्लाइट, क्रूज पे आप स्पेंड करते हैं तो इस पर भी आप हर महीने वन थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स आप अर्न कर सकते हैं। इन कैटेगरी के अलावा बाकी कहीं पे भी इस credit card से ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन कोई भी आप पेमेंट करते हैं तो हर टू हंड्रेड रुपीज़ के स्पेंड पे आपको वन रिवॉर्ड पॉइंट्स इस credit card पे मिलने वाला है।
और ये जो credit card आपको मिलेगा ये रुपे नेटवर्क के साथ मिलेगा, तो आप यूपीआई पेमेंट भी कर सकते हैं। बट यूपीआई पेमेंट के लिए अगर आप टू थाउजेंड रुपये से नीचे का आप कोई भी पेमेंट करते हैं तो उस पर आपको किसी तरह का रिवार्ड पॉइंट्स या फिर कोई भी बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। बट अगर आप टू थाउजेंड से ऊपर के ट्रांजेक्शन पे आपको रिवार्ड पॉइंट्स वगैरह इस credit card पे मिलेगा। और स्क्रीन पे दी गई कैटेगरी पे आप कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं तो आपको किसी तरह का कोई भी रिवार्ड पॉइंट्स इस credit card पे नहीं मिलेगा। और इस credit card पे जितने भी आपको रिवार्ड पॉइंट्स मिलता है इनको रिडीम करने के लिए आपको अपने खुद के लिए रेलवे से टिकट बुक करना होगा। और ये जो टिकट होगी IRCTC website या फिर ऐप के थ्रू आप कर सकते हैं। वहाँ पे पेमेंट के ऑप्शन में आपको आई पे का ऑप्शन मिलेगा, उसके थ्रू आप अपने credit card के रिवार्ड पॉइंट्स को रिडीम कर सकते हैं। वन रिवार्ड पॉइंट्स की वैल्यू आपको एक रुपये की इस credit card पे मिलेगी। और इस credit card पे आपको माइलस्टोन बेनिफिट भी मिलता है, जिसमें आपको कैलेंडर क्वार्टर के अंदर अगर आप सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपये स्पेंड कर लेते हैं तो आपको फाइव हंड्रेड रिवॉर्ड पॉइंट्स आपको welcome benefit में मिलेगा। तो आप एवरी क्वार्टर के अंदर स्पेंड करके ये फाइव हंड्रेड रिवॉर्ड पॉइंट्स आप अर्न कर सकते हैं। और इस credit card पे आपको train कैंसिलेशन का बेनिफिट भी मिल जाता है, यानी कि आपने IRCTC की वेबसाइट या फिर IRCTC का ऐप के थ्रू आपने train की टिकट बुक करा रखी है और आपकी टिकट कंफर्म है या फिर आपकी टिकट आरएसी के अंदर है और उसको आप कैंसिल करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। आपको फाइव थाउजेंड रुपये तक का रिफंडेबल यहाँ पे मिल जाता है। बट यहाँ पे कुछ कंडीशन भी है, जो train का टाइमिंग है उससे आपको चौबीस घंटे पहले आपको कैंसिल करना होगा। और ये जो कैंसिलेशन का बेनिफिट मिलता है ये छः महीने में एक बार इस credit card के थ्रू ले सकते हैं, लेकिन आपको ये जो कवर मिलेगा ये फाइव थाउजेंड रुपये तक का कैंसिलेशन बेनिफिट आप ले सकते हैं। और साथ में रेलवे की टिकट आप बुक करते हैं तो वहाँ पे आपको वन परसेंट तक का ट्रांजैक्शन चार्ज लगता है। बट इस credit card से आप ट्रांजैक्शन करते हैं तो जो वन परसेंट का ट्रांजैक्शन चार्ज लगता है वो इस credit card पे आपके लिए वेवर ऑफ रहेगा। बट वेवर ऑफ ये उसी पे रहेगा जो फाइव थाउजेंड रुपये तक का ट्रांजैक्शन है उसी पे ही वेवर ऑफ रहेगा। अगर फाइव थाउजेंड से ऊपर का आपका रेलवे का टिकट या फिर ट्रांजैक्शन है तो उस पर ये रिफंडेबल नहीं होगा। बट अगर आपका फाइव थाउजेंड से नीचे का है तो आपको ये जो ट्रांजैक्शन चार्ज है ये रिफंडेबल मिलेगा। अगर आप train को कैंसिल भी करते हैं तब भी आपको ये रिफंड मिलेगा। और इस credit card पे आपको रेलवे लाउंज एक्सेस का बेनिफिट भी मिलता है। इस credit card पे कॉम्प्लीमेंट्री एक साल में आठ रेलवे का लाउंज आपको एक्सेस इस credit card पे मिलता है। पर क्वार्टर में आप दो लाउंज का बेनिफिट इस credit card के थ्रू ले सकते हैं। और इस कार्ड पे आपको नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड की फैसिलिटी है वो भी मिल जाती है। अगर आप मेट्रो से ट्रेवल वगैरह करते हैं, बस से करते हैं तो आप इस credit card के थ्रू डायरेक्टली आप पेमेंट कर सकते हैं। आपको कोई भी अदर कार्ड लेने की आवश्यकता नहीं होगी, तो ये बेनिफिट इस credit card पे मिल जाता है। साथ में ये जो credit card मिलता है ये कॉन्टैक्टलेस फीचर के साथ मिलता है, तो आप किसी भी रिटेल आउटलेट पे फाइव थाउजेंड रुपये तक का ट्रांजेक्शन है वो बिगर पिन के बड़ी आसानी से इस credit card से कर सकते हैं। और इस credit card को मैनेज करने के लिए आरबीएल माई कार्ड के ऐप के थ्रू आप इस credit card को मैनेज कर सकते हैं।
जहाँ पे अपने credit card का पिन वगैरह जनरेट करना हो, अपने credit card की लिमिट इंक्रीज करना हो या फिर कोई भी ट्रांजेक्शन को सेट करना हो, चाहे वो डोमेस्टिक ट्रांजेक्शन हो या फिर इंटरनेशनल हो, तो उनको कस्टमाइज करने के लिए RBL my card app के थ्रू आप कर सकते हैं। और साथ में इस credit card पे आपको ईएमआई की फैसिलिटी भी मिल जाती है, तो आप ईएमआई में ट्रांजैक्शन करते हैं तो ईएमआई के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। चाहे तो अपने credit card का जो भी टोटल आउटस्टैंडिंग बैलेंस होता है उसको भी आप ईएमआई के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। अब बात करें इस credit card के चार्जेस के बारे में, तो दोस्तों इस credit card को ज्वाइनिंग करने पर आपको 500 प्लस 18% का जीएसटी देना होगा, यानी कि पाँच सौ रुपये प्लस अठारह परसेंट का जीएसटी आपको देना होगा। बट अगर आप ये ज्वाइनिंग फीस पे कर देते हैं तो आपको सेम वैल्यू का आपको पाँच सौ रुपये के रिवार्ड पॉइंट्स आपको मिल जाता है, बट एटीन परसेंट का जो जीएसटी देना होगा वो आपको एक्स्ट्रा चार्जेस के रूप में एक तरह से लग जाएगा। वही बात करें इस credit card के रिन्यूअल चार्जेस के बारे में, तो रिन्यूअल चार्जेस भी सेम रहेगा, 500 प्लस 18 परसेंट का जीएसटी आपको देना होगा, जो इस credit card पे कोई भी वेवर ऑफ कराने की कंडीशन नहीं है। इस credit card के फाइनेंस चार्ज के बारे में बात करें तो इस credit card पे 3.99% मंथली चार्जेस रहेगा, जो 47.88% पर एनम के हिसाब से फाइनेंस चार्ज होगा। इनकेस आप किसी भी पेमेंट में अगर डिफॉल्ट होते हैं तो ये हाई इंटरेस्ट के साथ चार्ज किया जाएगा। और इस credit card से फॉरेक्स करेंसी में आप कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं तो यहाँ पे भी आपको 3.5% तक का फॉरेक्स मार्कअप चार्जेस लगेगा। इस credit card के एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें तो इस credit card को सैलरी पर्सन भी ले सकता है, साथ में सेल्फ एम्प्लॉय भी इस credit card को ले सकता है। अगर आपकी मंथली इनकम ट्वेंटी थाउजेंड या फिर उससे ज़्यादा की है तो इस credit card को बड़ी आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास आरबीएल बैंक का पहले से कोई भी credit card है तो भी आप इस credit card को बड़ी आसानी से ले सकते हैं। बट अगर आपका पहले से कोई भी credit card है तो आपको इनकम की भी ज़रूरत नहीं होगी, यानी कि आपको मिनिमम केवाईसी में भी मिल जाएगा और इनकम की रिक्वायरमेंट भी नहीं होगी। और इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए आरबीएल बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं, साथ में आईआरसीटीसी की वेबसाइट के थ्रू भी इस credit card को बड़ी आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। तो बस यही था IRCTC RBL bank credit card के बारे में जानकारी। इस video में बताई गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो इस video को आप जरूर से लाइक करें। चैनल पे आप फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब करें, साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है उसको भी प्रेस करके रखें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे सबसे पहले।